My dear students, welcome back to my channel. आज हम लोग इस वीडियो में अंग्रेजी ग्रामर के TRANSLATION के बारे में पढ़ने वाले हैं, जो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप लोग इस तरह के TRANSLATION अभी तक नहीं सीखे होंगे। ये कुछ सबसे जो है अलग TRANSLATION है। आप लोग जो है वीडियो तक अंत तक बने रहें, आपको ऐसे ही जो है नए नए जो है TRANSLATION सिखाए जाएंगे। तो आइए देखते हैं कौन सा TRANSLATION है। इसका पहचान है करना है तो करो। जब कोई काम आप करते हैं और कोई कहता है इसको करना है तो करो, तो हम उसको जो है इस तरह से TRANSLATION करेंगे। इसका स्ट्रक्चर क्या है इसके बारे में जानेंगे। आपको थोड़ा सा जानकारी होना चाहिए। इसमें हमें जो है एक क्लास जोड़ना है। क्लास मीन्स होता है उपवाक्य। क्या जोड़ना है आप देखें, इसका स्ट्रक्चर का है इफ़ यू वांट टू, ये आपको जो है इतना क्लास लगाना है सब में। उसके बाद अब क्या होगा, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आएगा, उसके बाद फिर देन आएगा टी एच एन, फिर वही वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आ जाएगा। यानी एक ही वर्ब है जो दो आएगा दो बार, उसके बीच में क्या बैठाना है, देन बैठाना है। तो स्ट्रक्चर है इफ़ यू वांट टू, ये तो सब में लगाना है। उसके बाद वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, फिर देन, फिर वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, वही वर्ब जो आएगा रिपीट होगा उसी को ही। जैसे यहाँ पे हमने लिखा है जाना है तो जाओ, यहाँ पे जाने का सेंस दो बार रिपीट हुआ है, एक ही वर्ब आया है। पढ़ना है तो पढ़ो, यहाँ भी पढ़ना है, फिर पढ़ने की ही बात हो रही है। कोई आपसे परमिशन लेता है, जिद करता है तो क्या करते हैं, जाना है तो जाओ, पढ़ना है तो पढ़ो, आना है तो आओ, सोना है तो सो, सो, सो। इस तरह के TRANSLATION आपको करनी है। तो यहाँ पे इसीलिए लिखा है करना है। करना मतलब कोई काम अगर करना है तो उसको करो, ठीक है। यहाँ भी करने का सेंस आएगा और करने का भी, यानी दो क्रिया जो है रिपीट हो रही है। तो देखें इसका TRANSLATION कैसे बनाएंगे हम। जाना है तो जाओ, कौन जा रहा है, कहाँ जा रहा है, कहीं नहीं पता है, बस इसमें सिर्फ वर्ब की ही बात की गई है। यहाँ ना तो कोई सब्जेक्ट है ना तो कोई ऑब्जेक्ट है, इसमें सिर्फ वर्ब है। किसी हम थर्ड पर्सन को कह रहे हैं, इसलिए यहाँ पे हम क्या करेंगे, जाना है तो जाओ, खाना है तो खाओ। ऐसे TRANSLATION करने के लिए आपको एक क्लास लगाना होगा शुरुआत में। वो क्लास का नाम क्या है, इफ़ यू वांट टू। क्या है, इफ़ यू वांट टू। चलिए देखते हैं हम लोग करके, इफ़ यू वांट टू। अगर इसका मतलब समझना चाहें, if you want to, if माने होता है यदि, यू माने आप, वांट टू माने चाहते हैं।
If you want to, यदि आप चाहते हैं। अब क्या देखें, इफ़ यू वांट टू हो गया, उसके बाद लिखेंगे वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, जो वर्ब है इसमें तो वर्ब जाना जाना है, वही है वर्ब, वही वर्ब आएगा, लेकिन बीच में तो के लिए क्या लगाते हैं, देन लगाते हैं। देन माने तो या तब होता है, बस वही काम करना है। अब जाने का स्पेलिंग गो होगा, उसके बाद वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आ गया गो, उसके बाद लगा देंगे देन, फिर दूसरा वर्ब जाने का है, जाने की स्पेलिंग गो हो जाएगा, यानी दोनों वही फर्स्ट फॉर्म में आ जाएंगे। If you want to go then go. दूसरा देखें, पढ़ना है तो पढ़ो, यहाँ भी लिखेंगे वही इफ़ यू वांट टू, ठीक। और यहाँ पहला वर्ब फिर देन लगा के फिर क्या करने के लिए कह रहा है, पढ़ने के लिए, तो पढ़ना का पहला वर्ब हो गया, वही चीज़ रीड के साथ, पढ़ना का स्पेलिंग रीड हो जाएगा। तो के लिए हम क्या लगाएंगे, देन, उसके बाद फिर वही पढ़ने की बात हो रही, पढ़ने का फिर रीड, तो हो जाएगा if you want to read then read. बस करना क्या है आपको, इफ़ यू वांट टू लगाना है आगे, वही वर्ब जो दोनों वर्ब हैं उसी के, देखो पढ़ना, पढ़ना का हो जाएगा वर्ब का फर्स्ट फॉर्म हो जाएगा, तो के लिए देन का यूज होता है, फिर वही पढ़ने की बात हो रही, फिर वही, यानी वही वर्ब दोनों रिपीट हो जाएगा। आगे देखेंगे, आना है तो आयो, फिर वही लिखेंगे if you want to, if you want to लिख दिया। उसके बाद वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, एक वर्ब आना, आने का स्पेलिंग कम हो जाएगा फर्स्ट फॉर्म में। उसके बाद तो के लिए हम यूज कर लेंगे देन का, T H E N then, फिर वही आने की बात हो रही है, फिर वही लिख दी कम, यानी दोनों वर्ब जो है एक साथ आएंगे, फर्स्ट वर्ब फिर सेकंड वर्ब, यानी वही वर्ब दो बार करना है और उसके बीच में आपको देन लगा देना है। If you want to come then come, खेलना है तो खेलें, खेलो, तो यहाँ भी हो जाएगा इफ़ यू वांट टू, हो गया। इतना तो आपको जोड़ना है। उसके बाद खेलना, खेलना है, खेलने का स्पेलिंग क्या होगा, प्ले। उसके बाद तो है, तो के लिए देन लगा लेंगे हम, फिर खेलने की बात हो रही है फिर लगा देंगे प्ले, वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में ही इसको रखना है। तो हो गया if you want to play then play. अगला है मरना है तो मरो, कहते हैं ना मरना है तो मरो, तो क्या करेंगे, इफ़ यू वांट टू, यदि तुम चाहते हो, इफ़ यू वांट टू, यदि तुम चाहते हो, क्या करना चाहते हो, मरना, मरना तो मरो, तो मरने की स्पेलिंग होगा डाई, डी आई, उसके बाद देन लगाएंगे, फिर दूसरा मरा है तो फिर die, D I, if you want to die then die, ये तुम मरना चाहते तो मरो। सोना है तो सो, यहाँ भी लिखेंगे इफ़ यू वांट टू, अब सोना का क्या होगा, स्लीप होगा इसका फर्स्ट फॉर्म, उसको तो के लिए क्या करेंगे, देन लगा लेंगे, फिर सोने की बात हो रही है स्लीप, तो हो गया if you want to sleep then sleep. एक और रह गया, उसको देखें, सुनना है तो सुनो, सुनना है तो सुनो, फिर यहाँ भी वही काम करेंगे इफ़ यू वांट टू, यानी आपको इफ़ यू वांट टू लगाना ही लगाना है। उसके बाद फिर आगे क्या करना, सुनना, सुनने का होगा हियर, एच ई आर, और तो के लिए हम यूज करेंगे देन का, फिर सुनेंगे तो हियर हो जाएगा, H E A R, if you want to hear then hear. तो इस तरह से आप ऐसे सेंटेंसों को का आप TRANSLATION बहुत आसानी से कर सकते हैं। बस आपको इसको अपने माइंड में सेट कर लेना है कि इसके साथ एक क्लास लगेगा इफ़ यू वांट टू, उसके बाद वही वर्ब रिपीट हो रहा है, उसी वर्ब के फर्स्ट फॉर्म के साथ देन लगा लेना है, फिर वही वर्ब दोबारा लिख लेना है। आई होप ये वीडियो आपको समझ में आया होगा। अगर वीडियो समझ में आए तो उसको लाइक शेयर कमेंट करें और कमेंट के माध्यम से बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, ताकि हम आपके लिए और अच्छे अच्छे वीडियो बनाते रहें और तरह तरह के अच्छे अच्छे TRANSLATION सिखाते रहें जो आप लोग कभी नहीं सीखे होंगे। इस तरह से कुछ नई चीज़ें सीखें। तब तक के लिए take care, thank you, good bye.